तो चलिए दोस्तों, एक और नए वीडियो लेके आ चुका हूँ और आज की जो वीडियो है इसमें हम बात करने वाले हैं कि हम किस तरह से audio tracks, group tracks, group channel या फिर instrument ट्रैक कैसे बना सकते हैं nuendo 11 के अंदर। तो चलिए बिना देरी के वीडियो को शुरू कर लेते हैं। दोस्तों Tracks बनाने के लिए बहुत ईजी तरीके मैं आपको बता रहा हूँ और उसके बाद हम शॉर्टकट कीज़ के बारे में बात करेंगे, कैसे शॉर्टकट की इस्तेमाल करके हम जो है Tracks बना सकते हैं। सबसे पहले प्रोजेक्ट के अंदर आएंगे और यहाँ पे ऑप्शन है ए ट्रैक, यहाँ पे आएंगे और यहाँ पे जो भी Tracks आपको बनाने हैं या जो भी instrument, ग्रुप, चैनल जो भी कुछ बनाना है वो आप सेलेक्ट कर सकते हैं। मैं चाहता हूँ Audio Tracks बनाऊँ तो सिंपली हम ऑडियो पे क्लिक करेंगे। यहाँ पे आपके सामने इस तरह का ऑप्शन आएगा ऑडियो इनपुट। तो यहाँ पे आपको आपका इनपुट सेलेक्ट करना है, जो भी इनपुट है आपका। जैसे मेरे केस में इन टू है हमारा, मतलब सेकेंड इनपुट जो है वो मैं यहाँ पे यूज़ करूँगा एज अ माइक्रोफोन के लिए। तो इसको हम बाद में भी चेंज कर सकते हैं। और कॉन्फ़िगरेशन के अंदर आप मोनो या स्टूडियो रख सकते हैं। मेरे केस में मोनो ही होगा क्योंकि मेरा जो साउंड कार्ड है वो मोनो है, तो हम यहाँ पे मोनो रखेंगे। और ऑडियो आउटपुट के अंदर स्टूडियो ही रखेंगे और नीचे में आप चाहें तो कुछ रीनेम कर सकते हैं। और यहाँ पे काउंट, तो जितना काउंट का मतलब है कि आप जितना Tracks बनाना चाहते हैं वो यहाँ पे आपको सेलेक्ट करना है। अगर 10, 20, 50 जितना Audio Tracks चाहिए वो आप यहाँ से सेलेक्ट कर सकते हैं। मेरे केस में मैं सिर्फ एक ही Tracks बनाऊंगा तो हम 1 रखेंगे और ए ट्रैक पे क्लिक करेंगे तो ये आपका एक ट्रैक बन के आ जाएगा। तो इसी तरीके से हम लोग दूसरा कुछ अगर ट्रैक बनाना चाहते हैं, चाहे वो instrument हो, ग्रुप हो या कुछ भी हो, तो हम यहाँ से सिंपली प्रोजेक्ट में आएंगे, ए Tracks, instrument, और यहाँ से जो भी instrument आपको लेना है वो सेलेक्ट कीजिए और यहाँ पे काउंट 1 ही रखेंगे और यहाँ से ए ट्रैक पे क्लिक करेंगे। तो आपका यहाँ पे जो हेलोन सोनिक अभी लोड हुआ है, जो भी instrument होगा वो यहाँ पे लोड होगा और उसके बाद उसकी प्रीसेट आप यूज़ कर सकते हैं कैटेगरी सेलेक्ट करके। तो इसी तरीके से दोस्तों अगर आपको कोई ग्रुप Tracks बनाने हैं तो सिंपली प्रोजेक्ट के अंदर आएंगे ए ट्रैक और यहाँ पे आप ग्रुप सेलेक्ट करेंगे और यहाँ से कॉन्फ़िगरेशन सेलेक्ट करेंगे। तो फिलहाल ये सही है, स्टूडियो ही रखेंगे, आप मोनो भी ले सकते हैं। और फोल्डर सेटअप के अंदर जो फोल्डर है उसके अंदर ही आप रखना चाहते हैं या बाहर रखना चाहते हैं। तो चलिए मैं आपको दिखाता हूँ। मैं चाहता हूँ कि बाहर ही रहे तो क्रिएट आउटसाइड करेंगे और एड ट्रैक करेंगे तो हमारा जो ग्रुप है वो एक नॉर्मल तरीके से आएगा, बिना फोल्डर के ये यहाँ पे शो करेगा। अब हम बात करते हैं दोस्तों कि हम किस तरह से शॉर्टकट यूज़ कर सकते हैं। तो शॉर्टकट यूज़ करने के लिए ये जो आपको पैनल दिख रहा है ब्लैंक एरिया, यहाँ पे राइट क्लिक करेंगे माउस से और सेम ऑप्शन वही ऑप्शन यहाँ पे आएगा। आपको क्या करना है, यहाँ पे सेम वही चीज़ें सेलेक्ट करनी है जो पहले किया था। जितना भी Audio Tracks चाहिए वो सेलेक्ट कीजिए। यहाँ से अपना इनपुट मोनो स्टूडियो और यहाँ से एड ट्रैक पे क्लिक करेंगे तो वो आपका यहाँ पे सेम आ जाएगा।
आपको यहाँ पे कोई fx चैनल बनाना है तो आप यहाँ से सिलेक्ट करेंगे और यहाँ पे जितना इफेक्ट fx चैनल बनाना है वो यहाँ से ऐड करेंगे तो वो यहाँ पे बन जाएगा। तो इस तरह करके आप जो है ट्रैक्स वगैरह क्रिएट कर सकते हैं और बहुत ईजी बना सकते हैं। सो आज की वीडियो यहीं पे समाप्त करते हैं और वीडियो कैसी लगी आप हमें नीचे कमेंट में ज़रूर बताइएगा। और साथ ही मैं एक रिक्वेस्ट करूंगा आप लोगों से कि अगर वीडियोज़ अच्छी लगी है तो लाइक कीजिए, अगर पसंद नहीं आई है तो आप डिसलाइक कर सकते हैं। साथ में अगर कुछ पूछना है तो आप हमें नीचे कमेंट कर सकते हैं, अगर कोई सजेशन देना है तो भी आप हमें नीचे कमेंट कर सकते हैं। तो मिलते हैं दोस्तों नए वीडियो के साथ बहुत ही जल्द।